किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा है कि वो एक फोटोग्राफर है और वो किस तरीके से डिजिटली अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं। देखिए, मैं सिंपल सा एक बहुत आसान सा आइडिया दे रहा हूँ जो कि मैंने कई बार पहले भी बताया है। आपको क्या करना है, आपको अपने फेसबुक वगैरह के ऊपर डालना है कि हमको मॉडल की तलाश है, आप अपना फ्री का फोटोशूट हमसे करवा सकते हो। चाहो तो Facebook Page के ऊपर अगर ये पोस्ट डालोगे तो वहाँ बूस्ट का बटन आता है, बूस्ट का बटन दबाओ। अगर आप दिल्ली के अंदर रहते हो तो दिल्ली भरो और यूथ को टारगेट कर लो, मतलब सत्रह अठारह से लेके तीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस वालों को जिनको मॉडलिंग का इंटरेस्ट है उनको जाके ऐड चला दो। उससे क्या होगा, आपके पास वो लोग आ जाएंगे जिनको फोटोशूट कराना है, और ये फ्री की बात कर रहा हूं मैं आपको, फ्री का फोटोशूट कराना है। तो यहाँ से उनसे डील क्या करनी है, आपका हम फोटोशूट फ्री करेंगे, वो फोटोज आपकी भी होगी पर वो फोटोज हमारी भी रहेगी अगर हमको कहीं पे भी यूज करनी होगी तो। बेसिकली आपका पोर्टफोलियो बन गया, आपको कोई फोटोशूट अलग से कराने की जरूरत नहीं। अगर आपके पास पहले से है तो बात अलग है, पर मेरा मानना है कि यहाँ से आपके पास नई कलेक्शन आ जाएगी और उन्हीं पूरी कलेक्शन को आप सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हो। प्लस जिन लोगों को आपने फ्री का फोटोशूट किया है ना, वो अपने दोस्तों को भी दिखाएंगे और वो कहेगा अरे भाई ये कहाँ से कराया, फोटो के नीचे अपना वाटरमार्क लगा के रखना, तो वहां से भी उनके नेटवर्क से भी लोग आपके पास आएंगे। क्योंकि जो बंदा मॉडलिंग शॉडलिंग में जा रहा होगा उसके दोस्त वोस्त भी होंगे मॉडलिंग वाले, वो देखेगा अगर आपका फोटोशूट अच्छा होगा तो वो अपने जो दोस्ती आ रही होगी वहां से भी आपके पास ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा। ये है स्टार्ट के लिए। बात के लिए आप क्या कर सकते हो, आप एड चला सकते हो। इसके लिए आपको पहले Website चाहिए होगी, उसके बाद आप Website बनाने के बाद में एड चलाओगे, एड से आप क्वालिफाइड बंदे लेके आओगे जिनको आपका प्रोडक्ट जेन्युइनली चाहिए। अगर आप शादियों का फोटोशूट करते हो तो शादियों के रिलेटेड आपको गूगल एड्स चलानी पड़ेगी और सोशल मीडिया के ऊपर उसको रीमार्केट करना पड़ेगा। आप सोशल मीडिया के ऊपर उन लोगों को भी टारगेट कर सकते हो जो कि अभी एंगेज हुए, जिनकी एंगेजमेंट हुई है। तो एंगेजमेंट और शादी के बीच में अगर थोड़ा सा गैप होता है कई लोगों का, आप उन लोगों को भी टारगेट कर सकते हो। यही है बेसिक तरीका मेरे हिसाब से। और आप उनको फिर अपसेल भी कर सकते हो कि शादी के बाद का फोटोशूट, किसी के बच्चा हुआ है तो बच्चे होने के बाद का फोटोशूट, कोई प्रेग्नेंट हुआ है तो प्रेगनेंसी का photoshoot, post pregnancy photoshoot, ऐसे बहुत सारी मार्केट में चीज़ें आ रखी है। आप इन सारी चीज़ों को भी टारगेट कर सकते हो।